Winter special velvet fabric के साथ आज हम बनाएंगे ट्रेंडिंग वी नेक शेप का Neck Design, जिसके साथ हम इस ब्यूटीफुल सी लेस का यूज़ करेंगे। डिज़ाइन को बनाने के लिए हम पहले तो अपनी कुर्ती की परफेक्ट कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद हमने गले को भी ऑलरेडी अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग कटिंग कर कर रखा था और फैब्रिक के ऊपर भी लगाया है। आप भी इसी तरह से गले को अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग रेडी कर लें। कुर्ती के फ्रंट साइड पर सेंटर में हम गले को इस तरह से रखेंगे और अच्छे से आलपिन के हेल्प से इसको सेट करेंगे। अब हम पेस्टिक के साइड साइड में दोनों साइड ऐसे सिलाई को लगाएंगे। दोनों साइड सिलाई को लगाने के बाद हम थोड़ा सा फैब्रिक रखेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को ऐसे कट कर देंगे। सेंटर में हम कट लगाएंगे। अब बैक साइड में इस पेस्टिक को हम ऐसे फोल्ड करेंगे और ऊपर की तरफ एक सिलाई को लगा लेंगे। I think आप यह सोच रही होंगी कि हमारी वेलवेट इतनी परफेक्ट शेप में स्टिच कैसे हो रही है, ना ही उसमें कोई झोल आ रहा है और ना ही फैब्रिक इधर उधर जा रहा है। तो यह भी मैं आपको बताती हूँ गाइस, मैंने कुर्ती के नेक के साइड में बैक साइड पर फ्यूज़ पेपर लगाया है। फ्यूज़ पेपर लगाने से कपड़े में झोल भी नहीं आता और परफेक्टली हमारी स्टिचिंग भी हो जाती है। यहाँ पर जब हम लेस को लगाएंगे उसकी स्टिचिंग भी ऐसे ही परफेक्ट होगी, तो आप भी ज़रूर लगाएं। अब मैंने यह ब्यूटीफुल सी गोल्डन कलर की सीक्वेंस फैब्रिक में लेस ली है। लेस मैंने थोड़ी चौड़ी ली है, आप भी इसी तरह की लेस का यूज़ करें। अब इस लेस को हम फोल्ड करेंगे और जो भी इसका सेंटर होगा उसे अच्छे से क्रीज बनाकर सेट करेंगे। अब लेस को हम वी शेप में इस तरह से रखेंगे, इसके जस्ट सेंटर में। सेंटर को हम नेक के हाईलाइट करके रखेंगे। सेंटर हमारा यहाँ है। अब लेस को हम इस तरह से रखेंगे। नीचे की साइड से जो हमारा सेंटर होगा, लेस का सेंटर भी हमारा वहीं आना चाहिए। अब लंबाई पर इस तरह हम एक मार्क करेंगे सीधा, ऊपर से भी कॉर्नर से ही लेंगे हम मार्किंग को और नीचे के सेंटर तक, और यहाँ से यहाँ तक हम इस लेस पर सिलाई को लगाएंगे। लेस पर इस तरह हमें सिलाई लगानी है। अब इसके साइड साइड से हम एक्स्ट्रा लेस को कट कर देंगे।
क्योंकि लेस को अगर हम ऐसे ही रखेंगे तो यह ज़्यादा मोटी हो जाएगी। परफेक्ट कॉर्नर हमारा बन गया है। अब बैक साइड से लेस को दोनों साइड हाथ की हेल्प से प्रेस करेंगे ताकि यह मोटा ना हो। इस नेक को हम कुर्ती के साथ स्टिच करेंगे। कुर्ती के फ्रंट पार्ट पर हम इस तरह से नेक को सेंटर में रखते हुए अच्छे से परफेक्ट बना लेंगे और इसके बाद किनारे से सिलाई को लगाना स्टार्ट करेंगे। सिलाई हम अपनी लेस के दोनों साइड ही लगाएंगे, लेकिन पहले हम एक साइड लगाएंगे। अब लेस के सेंटर में भी हम सिलाई को लगाएंगे, जहाँ पर हमने सिलाई की थी उसके जस्ट ऊपर ही, यानी जहाँ पर हमने इसका कॉर्नर बनाया था, ताकि वह सिलाई भी दब जाए और यह लेस हमारी उठे भी ना। डबल सिलाई लगाएंगे हम यहाँ पर। अब दूसरी साइड भी नेक की शेप में इसी तरह से सिलाई को लगाएंगे, जैसे हमने एक साइड लगाई है। इसके बाद लेस की बाहर की साइड भी हम सिलाई को लगाएंगे। लेस को ऊपर की तरफ हाथ की हेल्प से प्रेस करेंगे। तो गाइज आप देख सकती हैं कि परफेक्ट शेप में हमारा फैब्रिक स्टिच हो रहा है। तो आप भी बैक साइड में जितना भी आपको डिज़ाइन बनाना हो उस पर फ्यूज़ पेपर ज़रूर लगाएं। फ्यूज़ पेपर बहुत ही लाइट वेट का होता है और इजीली टेलरिंग शॉप पर मिल भी जाता है। और फाइनली ब्यूटीफुल सा हमारा Neck Design बनके इस तरह से रेडी हो गया है। I think आपको पसंद आया होगा। तो गाइज वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, साथ ही कमेंट्स कर हमें अपनी थिंकिंग भी बताएं कि हमारी वीडियोस आपको कैसी लगती है और नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर देखना पसंद करेंगे। ट्राउज़र डिज़ाइन, स्लीव डिज़ाइन की वीडियो भी मैंने चैनल पर अपलोड की है, तो आप चैनल पर विजिट करें।